रखना चाहिए था। इतना सीनियर, इतने फाउंडर मेंबर होते हुए भी आजम भाई की मदद नहीं हो पा रही। इतने छोटे छोटे मुकदमे, झूठे मुकदमे, इतने झूठे, अब केवल एक मुकदमा बचा है, एक मुकदमा बचा है केवल। छः महीना हो गई, बहस हो गई, सब कुछ हो गई, सब हो गई है। देखिए, अब हम तो साथ हैं ही, आजम भाई के साथ हैं, आजम हमारे साथ हैं, हम उनके साथ हैं।
नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम करेंगे शिवपाल यादव से। जी हां, शिवपाल यादव ने आजम खान से मुलाकात की, क्या की, उसके बाद से समाजवादी पार्टी में माहौल अलग हो गया। जी हां, समाजवादी पार्टी में हड़कंप मचा हुआ है और ये देखा जा रहा है कि जिस तरह से शिवपाल और आजम खान के बीच की नजदीकियां बढ़ी हैं, उससे समाजवादी पार्टी की स्थिति खराब होती नजर आ रही है। जी हां, बड़ा अपडेट ये सामने आया कि शिवपाल यादव के आजम खान से मुलाकात के बाद समाजवादी पार्टी ने, पार्टी के कुछ नेता जब आजम खान से मिलने पहुंचे तो सीधे तौर पर आजम खान ने मना कर दिया उनसे मिलने से। दरअसल उत्तर प्रदेश के राजनीतिक घटनाक्रम क्या कह रहे हैं और कैसे उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी को एक के बाद एक कई बड़े झटके लगने तय हैं। दरअसल मौजूदा समय के अंदर साफ तौर पर देखा जा रहा है कि आजम खान और शिवपाल यादव के बीच अंदर खाने कुछ बात चल रही है। अभी हाल ही में आजम खान ने शिवपाल यादव के साथ करीब डेढ़ घंटे तक मुलाकात की थी जेल में और सीधे तौर पर यह देखने को मिला कि शिवपाल और आजम की इस मुलाकात के कई मायने अब उत्तर प्रदेश में निकाले जा रहे हैं। राजनीतिक गलियारों में हड़कंप है और यह भी माना जा रहा है कि बहुत बड़े हद तक बदलाव हो सकता है। दरअसल मौजूदा समय के अंदर यह देखा जा रहा है कि जिस तरह की स्थिति बनी हुई है, जिस तरह के हालात बने, ऐसे में कहीं ना कहीं akhileshyadav के हाथ से दो वोट बैंक खिसक रहा है। जी हाँ, वो दो वोट बैंक कौन से, इसको ध्यान से सुनिएगा। एक है वाई और एक है एम, यानी वाई और एम ये दोनों फैक्टर ऐसे हैं जो बड़े स्तर पर akhileshyadav के हाथ से जा रहे हैं। समाजवादी पार्टी के हाथ से वाई और एम फैक्टर का जाना, इसका समाजवादी पार्टी पर कितना फर्क पड़ेगा और 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले माहौल कैसे अलग होता नजर आएगा, ध्यान से सुनिए। वाई यानी कि यादव, एम यानी कि मुस्लिम, यादव और मुसलमान वोट जिनके दम पर समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में अपनी बड़ी जगह बनाई। समाजवादी पार्टी के जो आज हालत है उसके जिम्मेदार akhileshyadav है। जी हाँ, माहौल बहुत बड़े हद तक एक अलग दिशा में जा सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं जिस तरह की स्थिति है, कहीं ना कहीं जिस तरह के हालात हैं, ये हालात बता रहे हैं कि आज समाजवादी पार्टी टूट रही है। एक समाजवादी पार्टी वो थी जब मुलायम सिंह के हाथों में पार्टी की कमान थी, जब मुलायम परिवार भी चलाते थे, पार्टी भी चलाते थे और सबको खुश रखते थे। लेकिन जब से समाजवादी पार्टी की कमान akhileshyadav के हाथ में आई है, तब से पार्टी की हालत बेहद ज्यादा खराब हो गई है। तब से पार्टी की हालत जिस तरह खराब हुई है, उसे देखकर यह माना जा रहा है कि वाकई कहीं ना कहीं बदलाव तो हुआ है, वाकई कहीं ना कहीं हालात समाजवादी पार्टी के खराब हुए और समाजवादी पार्टी के हालात का खराब होना सीधे तौर पर यह बताता है कि शायद लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी अब सिमटती नजर आएगी। समाजवादी पार्टी के अपने नेताओं ने यह मानना शुरू कर दिया है कि बसपा से बुरी हालत समाजवादी पार्टी की हो सकती है, क्योंकि akhileshyadav ने जरूरत से ज्यादा आत्मविश्वास दिखाकर, जरूरत से ज्यादा आत्मविश्वास लाकर न सिर्फ अपने लिए मुश्किलें खड़ी कर ली हैं, बल्कि पार्टी के लिए भी मुश्किलें खड़ी कर दी है, क्योंकि समाजवादी पार्टी में एक के बाद एक कई इस्तीफे हो रहे हैं और जिस तरह के इस्तीफे हो रहे हैं, इससे समाजवादी पार्टी की हालत और कमजोर पड़ रही है। समाजवादी पार्टी के हालत का जो जिम्मेदार वो akhileshyadav तो हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी के नेताओं का यह मानना है कि akhileshyadav की स्थिति बदल चुकी है। वो साफ तौर पर शिवपाल यादव का एक बयान भी हाल ही में सामने आया था, चलिए वो बयान आपको दिखा देते हैं कि क्या कुछ कह रहे हैं शिवपाल यादव आ, जो है समाजवादी पार्टी को लेकर कि पार्टी की एक स्थिति कुछ और थी और अब कुछ और देखने को मिल रही है। उसके बाद आपको ये बताएंगे कि कैसे समाजवादी पार्टी लगातार टूट रही है और akhileshyadav के हाथ से कमान लगातार खिसकती चली जा रही है।
अभी पहले जेल से बाहर आने दो और फिर ये सब फैसले उचित समय जब आएगा तब आपको पता लग जाएगा क्या फैसला लेंगे क्या नहीं लेंगे।
शिवपाल जी,
इतनी जल्दी आप लोगों को ज़्यादा जल्दी है।
शिवपाल जी, ए,
तो देखा आपने कि किस तरह से समाजवादी पार्टी का हाल खराब है। ये शिवपाल यादव कह रहे हैं, शिवपाल यादव कह रहे हैं कि एक समय नेताजी के पास थी समाजवादी पार्टी की कमान, नेताजी संभाला करते थे पार्टी को, लेकिन जब से अखिलेश यानी कि बबुआ के साथ, बबुआ के हाथ में पार्टी की कमान आई है, तब से और ज्यादा नुकसान होता नजर आ रहा है। तो मौजूदा समय के अंदर साफ तौर पर जो हालात है वो ये इशारा कर रहे हैं कि समाजवादी पार्टी की कमान akhileshyadav के हाथ में देकर आज मुलायम सिंह यादव पछता रहे हैं। मुलायम सिंह यादव ये सोच रहे हैं कि अगर पार्टी की कमान ना दी गई होती है akhileshyadav को तो शायद हालात ऐसे नहीं होते। और ऐसे में देखिए शिवपाल को लेकर चर्चा हो रही थी कि शिवपाल को दिया जाता तो ज्यादा फायदा होता, लेकिन अब समाजवादी पार्टी जिस तरह टूट रही है, ऐसे में शायद ही पार्टी को टूटने से बचाया जा सके और शायद ही पार्टी को जो है आगे अखिलेश ले जा पाएंगे। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक ले जा दीजिए, नमस्कार।